हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मै चैनल फ्रेश दिखे आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिजाइन का पैटन लेके आई हूँ बहुत ही इजी है ये पैटन बनाने में आप अपने मन पसंद किसी भी कलर में इसको बना सकती है और किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकती है आप इसको स रौंग साइड तो चल्लिए इस पैटन को बनाना स्टार्ट करते हैं इस पैटन को बनाने के लिए हमें 6 के मिल्टिपल फंदे चाहिए 6 plus 6 plus 3 extra plus 2 edge stitch तो चलिए start करते हैं इसको बनाना तो देखें यहाँ पे मैंने 6 plus 6 plus 6 plus 3 plus 2 यानि टोटल 23 फंदे ले लिए हैं wrong side से हमारा यह pattern start होगा तो first row देखें यह पहला फंदा हम उतारेंगे उन पीछे करेंगे और 3 फंदे सीधे बनाएंगे wrong side है यह first row हमारे तो यह देखिए और 3 फंदे उल्टे बनाएंगे इस तरह से तो यह हमारा edge stitch अब इनी 6 फंदों को हम repeat करेंगे उन पीछे 1, 2, 3 तीन सीधे फंदे एक, दो, तीन उल्टे फंदे उन पीछे, एक, दो, तीन सीधे फंदे एक, दो, तीन उल्टे फंदे हो गए तीन एक्स्ट्रा जो हमारा है उसको हम यह यहाँ पे सीधा बनाएंगे और edge stitch को उल्टा second row right side, जो फंदे जैसे हैं उसको हमने वैसे ही बनाना है यानि उल्टा के उपर उल्टा और सीधा के उपर सीधा तो edge stitch को उतार लेंगे बिना बुने अब यहाँ से हमारा बनेगा तीन उल्टा फिर तीन सीधा यह हो गया हमारा दिखे छे फंदा तीन उल्टा तीन सीधा तीन उल्टा तीन सीधा लास्ट में तीन उल्टा और edge stitch भी उल्टा दो सलाई हो गई तीसरी सलाई रॉंग साइट से edge stitch को उतारेंगे इसके बाद देखिए तीन फंदे एक दो तीन फंदे सीधे एक दो तीन फंदे उल्टे उन पीछे एनी छे फंदों को रिपीट करेंगे थर्ड रो है मारी एक दो तीन सीधा एक दो तीन उल्टा उन पीछे एक दो तीन सीधा एक दो तीन उल्टा लास्ट में एक दो तीन सीधा और edge stitch उल्टा right side एब हमारी ये fourth row edge stitch को उतार लेंगे उन अपनी तरफ करेंगे और देखिए एक दो तीन उल्टा जो फंदे जैसे उनको वैसे ही बनाना है तीन सीधा देखिए एक दो तीन उल्टा एक दो तीन सीधा एक दो तीन उल्टा एक दो तीन सीधा एक दो तीन उल्टा और लास्ट का सीधा अब ये है हमारी fifth row wrong side यहाँ पे हम सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे तो पहले फंदे को उतार लेंगे और देखिए जो सीधा है वो भी जो उल्टा है वो भी सारे फंदे इस तरह से अब हम सीधा सीधा, सॉरी उल्टा उल्टा बनाएंगे फिफ्ट रो में सारे फंदे उल्टे उल्टे यहाँ पे देखिए सारे फंदे उल्टे उल्टे यह हो गया हमारा अब राइट साइट शिक्स रो यानि कि छट्वी सलाई अब यहाँ पे देखिए यह जो सीधे फंदे हैं यह हमारा पैटर्न का में बेस है तो अब एजिस्टिज को उतारेंगे यह जो तीन फंदे हैं इनको हम सीधा बनाएंगे जो अभी तक हमने उल्टा बनाया था इसको हमने तीन सीधा बना लिया अब यान ओवर करेंगे इस तरह से और देखिए इस पहले फंदे को बिना बुने उतारेंगे और यह जो दो फंदे हैं इनको हम इस तरह से लेके सीधा बुनके दो का एक कर देंगे और इस उतारे हुए फंदे को इसके उपर से ऐसे करके गिरा देंगे तो यह बन गया हमारा पैटर्न फिर से यान ओवर करेंगे तो देखिए यह है अब हमारा 6 फंदा इसनी को रिपीट करेंगे तो देखिए 6, sorry 3 सीधा यान ओवर और अब देखिए इस फंदे को बिना बुने उतार लिया इन दो फंदों को सीधा बनाएंगे एक साथ ऐसे अब इस फंदे को जो हमने उतारा है इसके उपर से ऐसे गिरा देंगे यान ओवर फिर रिपीट करेंगे एक बर देखिए एक, दो, तीन फंदा सीधा यान ओवर करेंगे इस फंदे को ऐसे उतारेंगे बिना बुने अब इन दो फंदों को हम एक साथ बना के दो का एक करेंगे और इस फंदे को इसके उपर से उतार के ऐसे गिरा देंगे यान ओवर तीन फंदे सीधे edge stitch जो है वो भी सीधा तो यह हो गई हमारी 6 सलाई की design अब अगले 6 सलाईों में हमारा यही design बनेगा लेकिन अब इस फंदे पे हम सीधा बनाएंगे और इस फंदे पे हम उल्टा बनाएंगे तो देखिए यहाँ पे अब edge stitch को उतारेंगे यह देखिए यह हम अपनी तरफ से उल्टा बनाएंगे यानि कि यह 7th row है उल्टा और उन पीछे करेंगे और यह जो हमने 3 का एक करके यान ओवर किया है इन 3 फंदों को हम wrong side से सीधा बनाएंगे ऐसे उन अपनी तरफ 3 उल्टा उन पीछे अब यह देखिए यह जो हमने 3 का एक किया है यह 1, 2 और यह जाली वाला फंदा 3 इन 3ों को हमने wrong side से सीधा बनाया तीन उल्टा उन पीछे एक दो तीन यह हो गया सीधा लास्ट में तीन उल्टा और एज स्टीज भी उल्टा यह देखिए आठवी सलाई right side से पहला फंदा उतारेंगे अब देखिए यहाँ पे 3 सीधा और 3 उल्टा एक, दो, तीन अब देखिए इन 6 फंदों को रिपीट करना है हमको तो तीन सीधा तीन उल्टा तीन सीधा तीन उल्टा तीन सीधा और एज स्टीज भी सीधा यह देखिए अब रॉंग साइट फिर से आगे हम हमारी नाइन्थ रो है यह तो अब देखिए जो फंदे जैसे हैं उसको हम वैसे ही बनाएंगे तीन उल्टा तीन सीधा तीन उल्टा तीन सीधा लास्ट में तीन उल्टा एज स्टीज भी उल्टा अब राइट साइट आगे हम तैन्थ रो यह देखिए जो फंदे जैसे हैं उसको वैसे ही बनाना है तो तीन सीधा तीन उल्टा तीन सीधा तीन उल्टा तीन सीधा तीन उल्टा तीन सेथा और एज सेथा तो यह देखिए यहाँ पे हमारी दस सलाई कम्प्लीट हो गई है और यह देखिए एक दो तीन चार यह इसका उल्टा पाट देखिए एक दो तीन चार नीचे भी देखिए एक दो तीन चार अब ग्यारहवी सलाई में हम सारे फंदे ये उल्टे उल्टे बना लेंगे रॉंग साइट से सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे तो ये दो सलाई बीच में हमारी सीधी उल्टी बनती है तो रॉंग साइट से हमने उल्टा बनाया और right side से हम जब design बनाएंगे तो वो पूरी सीध ही सलाई जाएगी तो यह देखिए इस तरह से सारे फंदों को हमने उल्टा-उल्टा बना लिया इस तरह से और अब हमारा pattern बनेगा देखिए यह एक, दो, तीन, चार है बस इसी को आप ख्याल करिएगा अब यहाँ पे देखिए edge stitch को उतारेंगे, यान over करेंगे, पहला फंदा बिना बुने उतार के अगले दो सीधे फंदे को हम एक साथ सीधा बना देंगे और जो फंदा हमने उतारा है इसके उपर से इसको ऐसे गिरा देंगे, फिर से यान over और तीन फंदा फिर से सीधा अब यान over करेंगे तो देखिए इन छे फंदों को हमने repeat करना है, यहाँ हमने जाली बनाई और तीन का एक किया और यह तीन फंदा हमने सीधा बनाया फिर से यान over करेंगे, पहले फंदों को उतार लेंगे दूसरे दो फंदे जो हैं उनको हम दो का एक करेंगे और इस फंदे को इसके उपर से ऐसे गिरा के यान ओवर कर लेंगे तो ये तीन फंदे का तीन फंदा फिर से हमारा बन गया तीन सीधा यान ओवर अब ये फंदा उतारेंगे बिना बुने और इसको हम दो का एक कर लेंगे एक सार और इस फंदे को इसके उपर से ऐसे गिरा देंगे फिर से यान ओवर करेंगे तीन फंदा सीधा यान ओवर अब देखिए ये जो तीन सीधे फंदे हैं पहले फंदे को इस तरह से उतारेंगे बाकी के 2 फंदों को हम ऐसे 2 का 1 करेंगे इस फंदे को इसे उपर से ऐसे गिरा देंगे यान over करेंगे और फिर last वाला फंदा देखिए ऐसे तो यह हो गई 12 सलाई के हमारी डिजाइन तयार इनी फंदों को repeat करते जाना है तो हमारा pattern बनके तयार हो जाएगा तो दोस्तों देखिए मुझे उमीद है कि यह डिजाइन आपको जरूर पसंद आएगी अगर आपको यह डिजाइन पसंद आती है तो आप जरूर लाइक करिएगा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है त मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिजाइन के संग तब तक के लिए बाए